Hello dear friends, I welcome you all to the channel Science Bindu and today we are going to do the chapter Poonam's Day Out. आज हम class 3rd की E.V.S का पहला chapter करेंगे और इसका नाम है डाल डाल पर ताल ताल पर और इंग्लिश की किताब में इसका नाम है Poonam's Day Out. तो चलिए हम आज का chapter शुरू करते हैं. Maa, please let me go to school today. I've been at home for the past two days. I'm getting bored, said Poonam. But you still have fever. Go outside and lie down on the cot, replied Maa. Poonam ने कहा, Maa मुझे आज school जाने दो. मैं दो दिन से घर पर बैठी बोर हो रही हूं. लेकिन Maa ने उसे डांटा और बाहर जाकर चार पाई पर सोने के लिए कहा. Poonam went outside. She fell asleep on the cot. Suddenly, something fell on her face. Poonam woke up at once and touched her cheek. Oh no! Whose mischief is this? Is it the crows or the pigeons? Ew! It seems it's the crows. तो दोस्तों आपने देखा. Poonam जाकर बाहर जाकर चार पाई पर सो गई और उसे नीद आ गई. कुछ समय बाद अचानक उसके चहरे पर जैसे कुछ गिरा और जैसे ही उसने अपने चहरे पर हात लगाया, उसके गाल पर कुछ था. उसने सोचा ये क्या है? क्या ये कव्वे की करामात है या कबूतर की? It seems it's the crows. उसको लगा कि शायद ये कव्वे का काम है. Poonam looked up. She saw many animals on the tree. और जब उसने ये देखने के लिए के ये कव्वे की है या कबूतर की, आँख उपर आँख उठा कर देखा. तो उसने पेड़ पर बहुत सारे जानवरों को देखा. क्या आप भी देख रहे हैं पेड़ पर बहुत सारे जानवर? Can you also see these many animals on the tree in the picture? Let's write down their names in our notebook. Friends, I can also see a number of animals on the tree. I have also written them down on my notebook. So, are you ready to cross-check with me? I see a pigeon. मुझे एक कबूतर दिखाई दिया. I saw a crow. मुझे एक कववा नजर आया. I saw a squirrel. मुझे एक गिलहरी भी नजर आई. I saw a monkey. मुझे एक बंदर दिखाई दे रहा है. I saw a number of ants. मुझे बहुत सारी चीटिया नजर आ रही हैं जो एक लाइन में चलती जा रही है. I saw a butterfly. मैंने एक तितली देखी. I saw a sparrow. मुझे एक चिडिया दिखाई दी. I saw a cuckoo. मुझे एक कोयल नजर आई. And here is the parrot. ये थोड़ा से हिसा तोटे का भी नजर आ रहा है. पूरा नहीं दिखाई दे रहा. But it's hidden in the tree. Could you find the parrot, dear friends? Now that Poonam had seen all the animals on the tree, and we have also seen, now she thought to clean her face. She picked up a leaf from the ground and wiped her cheek with it. But her cheek was still sticky. उसने एक पत्ता उठाया और उससे अपना चेहरा पोँचा. लेकिन वो अभी भी चिपचिपा था. तो उसने सोचा, क्यों ना मैं तालाब के पास जाकर अपना चेहरा धोलू? She thought, Let me go and wash my face in the nearby pond. तो दोस्तों, अब वो ताल की तरफ चली. आपको ध्यान है, हमने पाट का नाम पढ़ा था डाल डाल पर, ताल ताल पर. तो पहले उसने पेडों की डाल पर जानवरों को देखा, और अब वो हाथ मूद होने के लिए ताल की तरफ चली. अब वो ताल की तरफ चली तरफ चली. मुझे एक कच्वा भी नजर आया. कच्वा जो धीरे धीरे चलता है. I saw a buffalo in the pond. मैंने तालाब में भैस देखी. दो दो, एक भी नहीं दो दो, और तालाब में कितने मजे से नहा रही हैं. I saw a frog swimming in the pond. मुझे एक मेंधक ताल में तेरता हुआ नजर आया. मुझे एक मैंना भैस के उपर बैठी हुई नजर आयी. और मुझे दिखाई दिया एक बगुला. I saw a stalk. So friends, we have been to the pond and we have been to the tree also. हम ताल पर भी घूम आये और हमने डाल पर बैठे हुई बहुत सारे जानवरों को भी देख लिया. अब हम एक activity करेंगे, एक game कह लीजिए, ये एक crossword puzzle है. आपको सामने बहुत सारे डिब्बों में कुछ अक्षर लिखे हुए नजर आ रहे होंगे, इन में कुछ जवाब चुपे हैं. अब मैं आपसे पहेली के रूप में कुछ सवाल पूछूंगी. हर पहेली का जवाब आपको इस crossword puzzle में छिपा हुआ नजर आएगा. So friends, let us start with the puzzles, with the riddle. पहली पहेली है, बनाना is what I love eating. I spend my time jumping and leaping. मुझे केला बहुत पसंद है और मुझे उचलते कूटते रहना बहुत पसंद है. मैं कौन हूँ? अरे भई, बंदर! It's the monkey. Let's find out his name in the box. Very good. Puzzle No. 2 On the walls, webs I weave. Where insects stick and cannot leave. मैं दिवारों पर जाले बुनता हूँ और उन जालों में छोटे-मोटे कीट, पतंग, कीडे आकर चिपक जाते हैं और वहां से छूट कर जा नहीं पाते. ऐसा कौन करता है दोस्तों? जरा सोचिये. Yes, it's the spider. ये है मकडी. Riddle No. 3 I remain awake the whole night and go to sleep in broad daylight. मैं दिन भर सोता रहता हूँ और रात भर जागता रहता हूँ. सोचिये कौन है? उल्लू. उल्लू को हम इंग्लिश में आउल बुलाते हैं. Have you found out owl dear friends in the box? Yes, great. Let's come to the fourth riddle. Krok, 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 krok. Krok, krok. In water or on land, I'm found krok, krok, krok is my sound. मेरी आवाज को इंग्लिश में krok, krok बोलते हैं. Krok, krok, krok. और जब आप सुनेंगे तो ऐसी आवाज आएगी. बताईए मैं कौन हूँ? अरे वाह! आपने बिल्कुल सही जवाब ढूंडा. मैं हूँ में धग. Find out the name frog in the box. Next riddle. I appear after rainfall. Have no feet. So I crawl. मैं बारिश के बाद नजर आता हूँ. और मेरे कोई पैर नहीं है. इसलिए मैं रेंगता हूँ. बताईए वच्चों. बिल्कुल सही जवाब. ये है snail. इसको हिंदी में घोंगा भी बुलाते हैं. Next riddle. Slow and steady is my pace. Always I win when there's a race. मैं धीरे धीरे चलता हूँ. लेकिन लगातार चलता रहता हूँ. और जब भी कोई race होती है, तो मैं जीत जाता हूँ. हमेशा. दोस्तों, क्या आपको कच्चुए और खर्गोश की कहानी याद आ रही है? इसी में छिपा है आपका जवाब. सही जावाब, कच्चुए और टॉटस. विए जावाब टॉटस अजीत ऑजावाब, कच्चुए और तॉटस. वेरी गूद आ आपको कच्चुए और ले चापको करेदा हूँ. Here we complete the chapter for today. Now we come to the homework for all of us. Friends, you also must have seen many animals around you. Can you write down their names in your notebook? I have made a list for you. Please write down their names in the notebook. We finished the chapter here. Please like, share and subscribe my channel Science Bindu. Thank you.